नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RVSM 1135 soybean की वैरायटी के बारे में। जैसा कि आप हमारे प्लॉट पर यहाँ पर देख पा रहे हैं, यह जो हमारा पूरा प्लॉट है, यह सोयाबीन का एक एकड़ का प्लॉट हमने लगाया हुआ है, जिसमें बीस चौंतीस और RVSM दोनों वेराइटी हमने लगा रखी है। तो इस वीडियो में हम आपको RVSM 1135 के बारे में बताएंगे कि सत्तर दिन के बाद में हमारी जो RVSM variety है वो कैसी क्या चल रही है, कितनी इसके अंदर फुटान आ रही है और फलियां कितनी ज़्यादा मात्रा में इसके अंदर आ रही है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, जिन किसान भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उनसे मेरी प्रार्थना रहेगी कि चैनल को आप नीचे स्क्रीन पर दिए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके पास में आए घंटे के निशान को भी दबा दीजिए, ताकि आगे भी जब हम नया वीडियो अपलोड करें तो आपकी, आपको उसकी जानकारी मिल जाए और आप समय पर वीडियो देख पाएँ। अब डायरेक्ट हम बात करते हैं RVSM 1135 के बारे में। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो फलियों का फुटाव काफ़ी शानदार देखने को मिल रहा है। इसमें इक्का दुक्का मात्रा में फलियां नहीं आ रही है, बल्कि गुच्छों में फलियां इसके अंदर आ रही है। और ऐसा नहीं है कि ऊपर ऊपर ही फलियां हैं। पौधे से अगर आप नीचे की ओर से देखेंगे तो नीचे से ऊपर की ओर आपको फुटान देखने को मिलेगा और पूरे पौधे में फलियां ही फलियां आपको देखने को मिलेगी। तो फलियों के मामले में अगर बात की जाए तो यह वैरायटी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। किसान भाइयों, हमने एक एकड़ में सोयाबीन इस प्लॉट में लगाया है। इसके अदरवाइज हमने एक प्लॉट और लगा रखा है जिसमें केवल और केवल RVSM soybean है। इसमें बीस चौंतीस और RVSM दोनों लगा रखा है, तो इसमें फ़र्क साफ नज़र आ रहा है। सबसे मुख्य चीज़ तो इसमें अभी तक भी पौधा इतना बड़ा हो चुका है, सत्तर दिन का हो चुका है, फिर भी इसके अंदर पीलापन की समस्या देखने को नहीं मिल रही है, जैसा कि आप पौधे को देख पा रहे हैं। इसके विपरीत अगर बीस चौंतीस का पौधा आप देखेंगे तो इसके अंदर पीलापन की समस्या साफ तौर पर देखने को मिल रही है। तो यह फ़र्क सबसे बड़ा फ़र्क है। इसके अलावा फलियों की बात की जाए तो फलियों की संख्या RVSM में ज़्यादा है, क्योंकि इसका जो पौधा है, पौधा भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, पौधा कमर तक भी आ रहा है पौधा, तो पौधा इसका बड़ा है, जबकि बीस चौंतीस का पौधा आप साइड में यहाँ पर देख सकते हैं कितना छो, छोटा पौधा है। तो बीस चौंतीस का पौधा छोटा होने की वजह से उसमें फलियाँ भी ज़्यादा नहीं आती है, जबकि वहीं RVSM का पौधा बड़ा है तो इसके अंदर नीचे से लेकर ऊपर तक की ओर फलियाँ आ रही है। तो ऐसे में अगर दोनों की तुलना की जाए तो मेरे हिसाब से RVSM इस समय पर बेस्ट है और इस साल इसका प्रोडक्शन भी ज़्यादा निकलने की संभावनाएं नज़र आ रही है, क्योंकि फलियों को देखते हुए और इसके अंदर दानों को देखते हुए काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन इसका निकल सकता है।
इसके अंदर अगर रोग प्रतिरोधक की बात की जाए तो इल्लियों का अटैक भी बहुत ही कम इसके अंदर दिखाई दे रहा है, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या सोयाबीन में ये आती है कि इल्लियों का प्रकोप हो जाता है, तो ऐसे में इल्लियाँ सोयाबीन को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। तो इसके अंदर इल्लियों का भी अटैक हमें देखने को नहीं मिल रहा है। सभी फलियाँ इसके अंदर सुरक्षित है, ना तो इसके अंदर किसी प्रकार की कीट इल्ली का प्रकोप है, ना ही फंगस का अटैक है। अगर पौधा आप देखेंगे तो यह जो पौधा है, एक पौधा, इस पौधे पर आप नीचे से लेकर ऊपर तक यहीं से फुटान इसके चालू हो चुकी है और यहीं से फलियाँ आना शुरू हो चुकी है। यह जो पूरा पौधा है यह एक ही पौधा है और इतनी ज़्यादा मात्रा में इसके अंदर फलियाँ आ रही है। तो इस हिसाब से आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा बेस्ट वैरायटी RVSM है। तो अगर आपने भी इस साल RVSM लगाई है तो इसका बीज बचा कर रखना, अगले साल काम आएगा। और अदर जो किसान भाई है उन्होंने कौन सी फसल लगाई है कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।